हेलो दोस्तों, KLD classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारतीय राजनीति में महिलाओं की भागीदारी हैरान करने वाली क्यों है। 2019 के लोकसभा चुनाव में अभी तक सबसे अधिक 78 महिलाएं सांसद बनकर संसद में पहुंची हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वह आधी आबादी के प्रतिनिधित्व से कोसों दूर हैं। भारत के आज़ादी से पहले 1921 में मद्रास राज्य वह पहला राज्य भारत का जिसने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था। भले ही ये अधिकार कुछ सीमित महिलाओं को मिला था, लेकिन राह तो खुली, एक आशा तो महिलाओं के अंदर बनी कि आगे चलकर सभी महिलाओं को, क्योंकि पहले तो उन्हीं महिलाओं को अधिकार दिया गया था जो वकील थी या बड़े घराने की थी, उन्हीं को ही दिया गया था। देश की आज़ादी के बाद जब भारत में पहला आम चुनाव हुआ, या जिसे लोकसभा का चुनाव कह सकते हैं, 1952 में जब पहला चुनाव हुआ, उसी समय से आज 2019 जो लोकसभा चुनाव बीत चुका है उसमें संपन्न हो चुके, लेकिन आज भी महिलाओं की एक छोटा सा समूह ही संसद में पहुंचता है। आप संसद केंद्र में बात कर सकते हो, वहीं राज्य में भी जो राज्य की विधानसभा है वहाँ पे भी महिलाओं की जो स्थिति है वो बहुत ही गड़बड़ है। देश में वर्तमान महिलाओं की संख्या से तुलना किया जाए तो ये 78 महिलाएं सांसद का कोई पता ही नहीं लगता है, जबकि लगभग आधी जनसंख्या भारत में महिलाओं की ही है। देश के संसद के साथ ऐसा नहीं, ऐसा ही समस्या या ऐसी ही समस्या राज्य के विधानसभा में भी देखा गया है। 1990 के दशक में महिलाओं द्वारा एक प्रयोग देखा गया था। प्रयोग इस रूप में था कि कुछ महिला राजनीतिक दल भी भारत निर्वाचन आयोग में पंजीकृत हुए। इन महिलाओं ने नारी शक्ति पार्टी से 2004 में मुंबई के उत्तर जो क्षेत्र वहां से अपने उम्मीदवार भी उतारे। वहीं लखनऊ लोकसभा सीट से भी जगन्मयी नारी संगठन ने 2019 में आम चुनाव लड़ा। इसके साथ ही इसी चुनाव में उत्तर प्रदेश के अमेठी क्षेत्र से महिला अधिकार पार्टी ने महिला को उतारा। ये जो पार्टी के नाम है मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे महिला अधिकार पार्टी है, जगन्मयी इस तरह से पार्टी है। वर्ष 2014 में महिला स्वाभिमान पार्टी ने लखनऊ की मोहनलालगंज लोकसभा सीट से अपने महिला उम्मीदवार को टिकट दिया, लेकिन इन महिलाओं की पार्टी के किसी भी महिला को सफलता नहीं मिली। इस तरह से आप समझ सकते हैं कि 1990 से लेके 2014 के बीच में जितनी भी महिला के द्वारा पार्टी बनाई गई, जिसमें मेन मुखिया महिला हो, उसमें से किसी को भी इस तरह से सफलता नहीं भारत में मिली। वहीं इस तरह से देखा जाए तो पूर्व उपराष्ट्रपति कृष्णकांत की पत्नी सुमन कृष्णकांत ने संसद में महिला जनप्रतिनिधियों के लिए 33% आरक्षण की मांग की, लेकिन जब सरकार ने नहीं माना तो उन्होंने एक अलग पार्टी बनाई जिसका नाम है यूनाइटेड वुमेन फ्रंट। और इस यूनाइटेड वुमेन फ्रंट जो पार्टी बनी उसके अध्यक्ष के पद के लिए केवल महिलाओं को ही नियुक्त किया जा सकता है और कोई भी पुरुष राष्ट्रीय कार्यकारिणी में सदस्य नहीं नियुक्त किया जा सकता, जो अपने आप में एक क्रांतिकारी कदम माना जा रहा था उस समय। इस पार्टी ने 2008 के दिल्ली विधानसभा चुनाव में सभी 72 सीटों में, उस समय 2008 में दिल्ली में विधानसभा में 72 सीट हुआ करती थी, आज 70 हो चुका है, तो उसमें 72 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारने की बात की, लेकिन जब अंत में इस तरह से चुनाव नज़दीक आए तो मात्र 72 सीटों में से एक ही उम्मीदवार इस पार्टी ने उतार पाई। वहीं 2009 की लोकसभा में भी पार्टी ने उम्मीदवार को उतारा और श्वेता सेठी की जो अध्यक्षता में बनाई गई पार्टी 2019 की लोकसभा में भी चुनाव लड़ा। इस प्रकार से लोकसभा के साथ साथ राज्यों के विधानसभा में महिलाओं की भागीदारी का आंकड़ा देखने लायक है। अब मैं एक आपको डाटा प्रोवाइड कर रहा हूँ। डाटा ये है पिछले 3 लोकसभा चुनाव। अब ये 3 लोकसभा चुनाव कौन कौन से हैं, जैसे 2009 में कितनी महिलाओं को सीट किस पार्टी ने, जैसे Trinamool Congress, Samajwadi party, Congress party, BJP, BSP, CPI, CPM, जितनी भी बड़ी पार्टियां हैं उन्होंने कितनी सीटें कब कब महिलाओं को दिया। 2009 हुआ, 2014, 2019। तो पिछले तीन विधानसभा के चुनाव के बारे में हम बात करेंगे कि कितनी महिलाओं को किस पार्टी ने सीटें दी हैं। तो एक एक पार्टी को लेकर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे तृणमूल कांग्रेस। देखिए मैं आपको बार बार वर्ष नहीं बताऊंगा, आपको जैसे एक बताऊंगा कि 2009, 14, 19 में इस तरह से, बस आपको एक बार समझ लेना होगा कि क्या क्या कहा गया है। तृणमूल कांग्रेस ने 2009 में 5 महिलाओं को सीट दिया था, टिकट दिया था। 2014 में 13, 2019 में 23। समाजवादी पार्टी 8, 11, 6। अब आप उस हिसाब से सेट करिए कि 2009, 2014, 2019 में। कांग्रेस पार्टी की बात किया जाए तो 43, 60, 54। बीजेपी की बात किया जाए 44, 38, 55। 2019 में 55 महिलाओं को बीजेपी पार्टी ने टिकट दिया था। बसपा की बात किया या बीएसपी की बात किया जाए 28, 27, 24। सीपीआई पार्टी की बात किया जाए तो 4, 6, 4। सीपीएम की बात किया जाए तो 6, 11, 10। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो भारत की जो राष्ट्रीय पार्टी हैं, बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, उसमें भी महिलाओं की जो भागीदारी है, जो टिकट देने की जो बारी आती है, वो सबसे कम पाई गई है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी 2019 में 54 लोगों को या 54 महिलाओं को टिकट दी थी, वहीं बीजेपी 55 लोगों को दी थी। तो आप अंदाज़ा कैसे लगाएंगे, ये आप ये कहेंगे या आप ये कैसे कह सकते हैं कि अधिक से अधिक महिलाएँ जो चुनाव जीतकर वो सांसद या केंद्र सरकार में केंद्र में पहुँचेंगी? आप अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते। जब आप टिकट ही नहीं दे रहे हैं तो आप महिलाओं से आप अपेक्षा क्या कर सकते हैं कि वो संसद में अधिक से अधिक चुनकर आएंगी। ये आंकड़े देश के लोकसभा चुनाव के थे, वही राज्य के विधानसभा में भी इससे कहीं अधिक गड़बड़ स्थिति है। मात्र एक राज्य ने राज्य विधानसभा में महिलाओं को 33% टिकट देने का अनिवार्य कर दिया, वह राज्य आपका उड़ीसा। इसके अलावा कोई भी राज्य महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए, महिलाओं को राजनीति में लाने के लिए कोई भी कदम ऐसा नहीं उठा रहा कि जिससे महिलाओं को फ़ायदा हो। वहीं कई विशेषज्ञों ने बताया कि महिला सुधारों पर काफ़ी काम हुआ है, लेकिन अभी भी बहुत अधिक काम करने की ज़रूरत है। केंद्र सरकार के साथ या केंद्र में काम करने के साथ साथ राज्य के विधानसभा में भी कुछ ऐसे नियम कानून बनाया जाए जिससे जो महिलाओं की जो भागीदारी है, हिस्सेदारी है, वो अधिक से अधिक बढ़े। क्योंकि आपको पता होगा कि भारत में जितने पुरुष हैं उतना लगभग महिलाओं की भी संख्या है। तो ऐसे में अगर ये आंकड़ा इस तरह से रहता है तो आगे और दिक्कत होगी महिलाओं को इस तरह से जो केंद्र में जाने की है या राज्यों के विधानसभा में जाने के लिए।
कई बड़े राष्ट्रीय व क्षेत्रीय पार्टी पूर्ण बहुमत होने के बाद भी महिलाओं के नेतृत्व की बात नहीं करते हैं। आज़ादी के बाद से ही लगातार महिलाओं पुरुषों के मध्य भेदभाव देखा गया है। लेकिन अच्छी बात यह है कि 2019 के लोकसभा में रिकॉर्ड 78 महिलाएं संसद में पहुंची है। लेकिन ज़्यादा खुश होने वाली बात नहीं है, जहां 538 लोकसभा के 538 सीटों पे जो चुनाव होता है उसमें से अगर आप 78 महिलाओं का परसेंटेज निकालेंगे तो लगभग 14% आएगा। तो आप अंदाज़ा कैसे लगा सकते हैं कि जहाँ पे जिस देश में महिला और पुरुषों की संख्या बराबर है वहाँ पे इतना अंतर या पुरुषों और महिलाओं में इतना अंतर कितना इस तरह से घातक हो सकता है देश के लिए, देश की महिलाओं के लिए। क्या ये सिर्फ पुरुष प्रधान देश है? ऐसा तो नहीं है। तो इन सभी के साथ साथ मैं आपसे 4 से 5 प्रश्न पूछता हूं, आपको इन प्रश्नों के जवाब इसी कमेंट बॉक्स में इसी वीडियो के नीचे देना होगा। सबसे पहला प्रश्न ये है कि क्या महिलाएं राजनीति में नहीं आना चाहती है कि जिस तरह से राजनीतिकरण किया जाता है या जिस तरह से आरोप प्रत्यारोप नेताओं के ऊपर लगाया जाता है आए दिन, चाहे कोई चुनाव होता है, आप दिल्ली के चुनाव इस समय प्रेजेंट टाइम में देख सकते हैं, तो क्या महिलाएँ राजनीति में नहीं आना चाहती हैं? दूसरा प्रश्न ये है कि आज देश में कई बड़ी पार्टी की मुखिया भी महिला है, चाहे आप बीएसपी की पार्टी की देख सकते हैं, कांग्रेस पार्टी की देख सकते हैं, तृणमूल कांग्रेस का देख सकते हैं, तो फिर क्यों महिलाओं की संख्या राजनीति में नहीं बढ़ी जबकि बड़ी बड़ी पार्टियों की मुखिया इस समय महिलाओं के हाथ में है। तीसरा सवाल यह है कि देश में पुरुष क्या महिलाओं को अपने ऊपर शासन करते हुए नहीं देखना पसंद करते हैं? और चौथा सवाल ये है कि महिलाओं की संख्या को बढ़ाने के लिए सरकार को क्या करना चाहिए। इसके बाद आपको अपनी राय देना होगा। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप ज़रूर बताइएगा कि क्या देश में क्या सही है या इस तरह से जो पुरुष और महिलाओं में भेदभाव किया जा रहा है। आज़ादी के पहले जो हुआ करता था वो तो चलिए भाई, वो तो बात हमारे हाथ में नहीं हुआ करता, लेकिन आज आज़ादी के बाद से 1950 के बाद से तो सारा नियम कानून तो हमारे ही हाथ में, तो हमें भी इस तरह से भेदभाव अगर हम करते हैं तो हमारा संविधान या जो हमारा समानता का अधिकार दिया गया है वो उसका उल्लंघन तो सीधे सीधे ही होगा। इसी प्रकार से बने रहिए, जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD classes की ओर से धन्यवाद।